नमस्कार किसान भाइयों और कृषि प्रेमी, आज मैं dhan ki kheti में DAP, डाई अमोनियम फॉस्फेट के उपयोग पर कुछ मूल्यवान टिप्स साझा करने जा रहा हूं। कृषि क्षेत्र में एक दशक से अधिक के अनुभव के साथ मैंने सामान्य गलतियों से बचने के बारे में एक या दो बातें सीखी हैं। तो आइए सीधे गलतियों पर बात करते हैं। गलती नंबर एक, मेरे दोस्तों, DAP बहुत जल्दी या बहुत देर से डालना है। समय महत्वपूर्ण है। आपको सक्रिय कल्ले फूटने की अवस्था के दौरान DAP लगाने का लक्ष्य रखना चाहिए, जब धान के पौधों में लगभग थ्री से फाइव पत्तियां हों। यह स्वस्थ विकास और अधिकतम उपज के लिए इष्टतम पोषक तत्व सुनिश्चित करता है। अब चलिए गलती की ओर बढ़ते हैं। नंबर दो, जब DAP आवेदन की बात आती है तो कई किसान इसे अति कर देते हैं। याद रखें, संयम ही कुंजी है। प्रति एकड़ धान में DAP की अनुशंसित मात्रा लगभग 25-30 किलोग्राम है। इस मात्रा से अधिक होने से पोषक तत्व असंतुलन हो सकता है और आपकी फसल को नुकसान भी हो सकता है। तो आप DAP आवेदन के लिए सही समय और मात्रा कैसे निर्धारित करते हैं? खैर, धान बोने से पहले मिट्टी का परीक्षण कराना हमेशा सबसे अच्छा होता है। इससे आपको अपनी मिट्टी की पोषक संरचना को समझने और उर्वरीकरण के बारे में जानकारीपूर्ण निर्णय लेने में मदद मिलेगी। इसके अतिरिक्त अपनी फसल के दृश्य संकेतों पर नजर रखें। यदि आप हल्के पीले पत्ते या रुका हुआ विकास देखते हैं तो यह नाइट्रोजन की कमी का संकेत हो सकता है। ऐसे मामलों में DAP लगाने से आपके धान के पौधों को आवश्यक बढ़ावा मिल सकता है। अंत में अपने खेत में DAP को समान रूप से वितरित करना याद रखें। असमान अनुप्रयोग के परिणाम स्वरूप असमान वृद्धि और उपज में भिन्नता हो सकती है। समान कवरेज सुनिश्चित करने के लिए स्प्रेडर्स का उपयोग करें या उर्वरक को मैन्युअल रूप से वितरित करें। इसलिए मेरे दोस्तों, अपने धान के खेतों में DAP डालते समय इन मुख्य बिंदुओं को हमेशा ध्यान में रखें। समय, मात्रा, मिट्टी परीक्षण, दृश्य संकेत और यहां तक कि वितरण एक सफल फसल के रहस्य हैं। आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। मुझे आशा है कि आपको यह जानकारी उपयोगी और ज्ञानवर्धक लगी होगी। यदि आपके कोई प्रश्न हैं या आप अपना अनुभव साझा करना चाहते हैं तो बेझिझक नीचे टिप्पणी करें। अधिक कृषि युक्तियों और युक्तियों के लिए लाइक, सब्सक्राइब और अधिसूचना घंटी को दबाना न भूलें।